I hope आपको फर्स्ट और सेकंड लेक्चर में जो हमने एमओ डायग्राम्स पढ़े हैं वो बहुत अच्छे से समझ आए होंगे, और जैसे बच्चों ने कमेंट करके मेंशन किया है कि वो बहुत अच्छे से समझ पा रहे हैं, तो बाकी स्टूडेंट्स भी जिन्होंने वीडियो देखा है मैं उन्हें यही कहना चाहूँगी कि आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करें आपकी कोई प्रॉब्लम है वो भी, और अगर आपको अच्छे से समझ आया है तो भी, उससे हमें ये आइडिया मिलेगा कि आप लोगों को समझ आ रहा है या नहीं, आप लोग हमसे कनेक्ट कर पा रहे हैं या नहीं। आज ही हमारा थर्ड लेक्चर है। जैसे मैंने इस यूनिट में बताया था कि आपके डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स हैं, तो हमारे थर्ड लेक्चर का आज का टारगेट है कि हम कंप्लीट करेंगे अपना टॉपिक ग्रेफाइट, फुलरीन, और हमारा थर्ड टॉपिक है नैनो मटेरियल्स, यानी नैनो मटेरियल्स ये तीनों टॉपिक हम पढ़ेंगे। नैनो मटेरियल्स में आपका स्पेसिफिकली आता है कार्बन नैनो ट्यूब्स जो आपके सिलेबस में है। ये सारी चीज़ें हम इस टॉपिक में, इस लेक्चर में ये सारे टॉपिक कवर करेंगे। अब आपसे एग्जाम में वो पूछता है कि किस तरीके का क्वेश्चन आएगा ग्रेफाइट से रिलेटेड, यानी वो आपसे पूछेगा कि draw the structure and its application and its properties, और आपको इसमें किस तरीके से ये सारी चीज़ें मेंशन करनी है। तो सबसे पहले आपको ये डायग्राम बनाना है। ये डायग्राम आपको बनाने के लिए मैं आपको ये समझाऊंगी कि यहाँ पे किस क्या चीज़ें किस तरीके से बनी है। तो आपको ये चीज़ देख के समझ में आ रहा है कि इसमें हेक्सागन्स बने हुए हैं। ये आपके हेक्सागन्स, यानी हमने ये बोला कि छह कार्बन एटम कंबाइन करके क्या बना रहे हैं, हेक्सागन बना रहे हैं। और यहाँ पे जैसे आपको ये डायग्राम में दिखाई दे रहा है कि किस बॉन्ड से कनेक्टेड है, ये आपका बॉन्ड हो गया कोवेलेंट बॉन्ड। अब आपने ये चीज बोली कि यहाँ पे जितने भी कार्बन एटम है ये आपके हाइब्रिडाइज्ड हैं sp2 hybridization, यानी यहाँ पे जितने भी कार्बन एटम है वो ग्रेफाइट में कैसे हाइब्रिडाइज्ड होंगे, sp2। अब इसी तरीके से हमने क्या बोला कि हमारा फोर्थ कार्बन, यानी हमारे पास एक कार्बन की चार वैलेंसी होती हैं, तो तीन तो वो क्या हो गई, तीसरे तीन कार्बन से अटैच हो गई, लेकिन जो फोर्थ वैलेंसी है वहां पे आपका यानी fourth electron free to move है, कहाँ पे, अपनी ही लेयर के अंदर। अब आप क्या कहेंगे कि इसमें क्या होगा, वेरियस हेक्सागन्स, यानी एक हेक्सागन आपका ये, फिर सेकेंड ये, फिर यानी ये आपके कैसे कनेक्टेड हैं, लेयर बाय लेयर कनेक्टेड हैं। और जैसे ही ये लेयर बाय लेयर कनेक्टेड है तो ये किस तरीके की क्या बना लेंगे, ये अपना प्लेन बना लेंगे या अपनी शीट्स बना लेंगे। और इन शीट्स को आप क्या बोलेंगे, इनको आप बोलेंगे ग्रेफीन शीट्स। अब आपके पास क्या आता है कि ये डिफरेंट लेयर्स, ये जो आपकी ये ऊपर वाली ये लेयर्स हैं, ये नीचे वाली लेयर्स से जो कनेक्टेड है, हमने यहाँ पे मेंशन भी किया है कि कैसे फोर्स से अटैच्ड है, ये आपका वीक वॉन्डरवॉल फोर्स से अटैच्ड है एक दूसरे के साथ।
अब आप अगर बात करें ग्रे, ग्रेफाइट की प्रॉपर्टीज की, तो सबसे पहले आप इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी बताएंगे कि ये किस तरीके का दिखाई देता है, यानी ये क्या है, ग्रेइश ब्लैक और ग्रीसी सब्सटेंस है। अगर आप इसकी फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करेंगे या फिर हम इसको ये बताएं कि ये कैसा विजिबल होता है, तो आपका ये ग्रेइश ब्लैक कलर का है और ग्रीसी सब्सटेंस है। अब आप इसमें नेक्स्ट मेंशन करेंगे कि इसके अंदर लस्चर होता है, यानी मेटेलिक लस्चर प्रेजेंट है। अब ये मेटेलिक लस्चर किस वजह से प्रेजेंट है, क्योंकि हमने क्या बोला कि ये डिफरेंट लेयर्स की फॉर्म में अटैच्ड है और डिफरेंट लेयर्स के बीच में आपका क्या है, वीक वंडरवॉल फोर्स, तो इसकी वजह से क्या है, स्लिपरी नेचर है और इसी की वजह से क्या होता है इसमें मेटेलिक लस्चर। अब आपके पास क्या आता है, आप ये बोलते हैं कहीं पे भी कि कोवेलेंट बॉन्ड बना हुआ है, तो कोवेलेंट बॉन्ड बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है और ये बहुत, यानी आप अगर बात करें तो एलोट्रोप्स होते हैं कार्बन के, ग्रेफाइट और फुलरीन, तो यानी ये कैसे बने हैं सी सिक्सटी से, तो यानी सिक्सटी कार्बन है, तो यानी जायंट मॉलिक्यूल है। अब जायंट मॉलिक्यूल आपका बना कैसे, कोवेलेंट बॉन्ड से, तो कोवेलेंट बॉन्ड आपके बहुत सारे प्रेजेंट है और ये स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है जिसकी वजह से आपको इसको एक हाई टेम्परेचर प्रोवाइड करना होता है, जिसकी वजह से आप क्या बोलते हैं कि वो बॉन्ड ब्रेक करने के लिए आपको हाई टेम्परेचर देना है, और हाई टेम्परेचर आपने दिया तो क्या बोलते हो कि इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज्यादा है। अब आप इसी वजह से आप क्या बोल रहे हो कि थर्मोडायनेमिकली स्टेबल है एज कंपेयर टू डायमंड, की ये डायमंड की तरह डायमंड से भी ज्यादा स्टेबल है। अब आप क्या कहते हैं कि ग्रेफाइट दो तरीके से मिलता है, यानी इसकी दो स्पीसीज है। एक आप बोल रहे हैं कि आपका ग्रेफाइट अल्फा और ग्रेफाइट बीटा, तो यानी अगर आप ये कहेंगे कि इसकी डिफरेंट लेयर्स प्रेजेंट है, डिफरेंट लेयर्स प्रेजेंट है, तो अगर आप ये कहेंगे कि आपका third layer as it is है जैसे आपका फर्स्ट लेयर प्रेजेंट है, यानी आपने ये बोला कि A B A B A, यानी आपका ये फर्स्ट लेयर, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फर्स्ट और थर्ड आपका सेम हो गया, तब ये आपका किस तरीके का ग्रेफाइट बनेगा, तब ये बनेगा आपका अल्फा ग्रेफाइट। अगर आप बीटा की बात करोगे तो बीटा आपका किस तरीके का बनेगा, यहाँ पे आपका फोर्थ वन सेम होगा आपका कैसे, फर्स्ट लेयर से, यानी यहाँ पे आपका किस तरीके का मॉलिक्यूल बनेगा, ए बी सी, फिर उसके बाद आपका ए बी सी, यानी मल्टीपल लेयर्स आपकी बनती रहेंगी और आपका फर्स्ट लेयर और फोर्थ लेयर आपका सिमिलर होगा, तब आप क्या बोलेंगे कि ये किस तरीके का ग्रेफाइट बनेगा, बीटा ग्रेफाइट। अब आपको एक चीज इसमें हमेशा याद रखनी है कि, कि आपका ग्रेफाइट क्या है, गुड कंडक्टर है किसका, हीट और इलेक्ट्रिसिटी का। तब आप अगर कंडक्टिविटी की बात करें तो आप हमेशा किस बेसिस पे डिफाइन करते हैं, यानी वहां पे फ्री इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे। अभी आपने क्या बोला कि हमारे पास फ्री इलेक्ट्रॉन कहाँ प्रेजेंट है, फोर्थ कार्बन के पास, यानी एक कार्बन आपका बाकी के तीन कार्बन से अटैच्ड है और इसके पास जो ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स है ये आपका फ्री टू मूव है। अब ये इलेक्ट्रॉन आपका क्या करेगा, कहाँ प्रेजेंट है? अगर आपने इसकी बात करी sp2 हाइब्रिडाइजेशन की, अगर आप कार्बन की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखें तो इस तरीके से लिखेंगे वन एस टू एस और two P, two P, two P X, two P Y, two P Z. अगर आप बात करें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की तो इसके पास ये इलेक्ट्रॉन्स हैं, ये इसकी क्या है, ग्राउंड स्टेट है। अगर हम इसी की एक्साइटेड स्टेट की बात करें तो आपका टू एस का इलेक्ट्रॉन जंप करके, यानी ये इलेक्ट्रॉन आपका जंप करके कहाँ चला जाएगा, टू पी जेड में। अब जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन आपका जंप करके यहाँ गया तो इसकी कैसी स्टेट हो गई, ये इसकी एक्साइटेड स्टेट हो गई। अब आपने क्या बोला कि ये sp2 हाइब्रिडाइज्ड है, तो ऑब्वियस सी बात है, यानी ये sp2 हाइब्रिडाइज्ड कैसे बनेगा, यानी आप क्या बोलेंगे कि इसका वन एस तो कंप्लीटली फिल्ड है, टू एस, टू पी एक्स और टू पी वाई, यानी इस तरीके से क्या करेगा, ओवरलैप कर लेगा, और ये आपका यहाँ पे ये अलग से वैकेंट रह जाएगा। तो ये जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे प्रेजेंट है, ये इलेक्ट्रॉन क्या है, फ्री टू मूव, यानी इस इलेक्ट्रॉन की वजह से क्या करेगा वो इलेक्ट्रिसिटी को इजीली कंडक्ट करा सकता है। इसीलिए आपने क्या बोला कि graphite good conductor of electricity है, जहां पे आपका टू पी जेड ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है उसकी वजह से। अब आपका क्या आता है, एप्लीकेशन पार्ट। अब एप्लीकेशन यानी आप इसको कहाँ कहाँ यूज कर सकते हैं, यानी आप ग्रेफाइट का यूज कहाँ करेंगे। तो सबसे पहला यूज हमने बताया कि एज ए लुब्रिकेंट यूज कर सकते हैं, क्योंकि इसके डिफरेंट लेयर्स के बीच में क्या है, वीक वंडरवॉल फोर्सेज हैं, तो डिफरेंट स्लाइड्स क्या कर सकती हैं, एक दूसरे के साथ स्लाइड कर सकते हैं एक दूसरे के ऊपर, और उसी वीक वंडरवॉल फोर्स की वजह से हमने क्या किया, इसको एज अ लुब्रिकेंट यूज किया। अब आप बात करते हैं ग्रेफाइट की, तो हम नॉर्मल लाइफ में भी इसको डेली लाइफ में यूज करते हैं कि आपने ये देखा होगा कि आपकी जो पेंसिल्स हैं उनके आगे का जो ब्लैक पॉइंट है वो आपका क्या है, ग्रेफाइट। आपकी पेंसिल में जो लेड पार्ट है वो आपका क्या है, ग्रेफाइट, जिससे आप लिखते हैं और उसको आप रबर से रब भी कर सकते हैं, लेकिन वो उसके बावजूद भी क्या करता है, अपना कुछ ना कुछ निशान छोड़ जाता है पेपर पे।
अब आप क्या बात करेंगे, आपका नेक्स्ट टॉपिक है फुलरीन। अब ये भी क्या है, कार्बन का एलोट्रोप है। अब कार्बन का एलोट्रोप है तो कितने कार्बन से बना, सी सिक्सटी। और इसमें जैसे आपने पीछे ग्रेफाइट में बात करी कि वो आपका हेक्सागोनल शेप बनता है, और यहाँ पे आपकी क्या है, हेक्सागोन्स भी हैं और पेंटागॉन्स भी। अगर आप बात करेंगे हेक्सागोन्स की तो कितने हेक्सागोन्स होंगे आपके, आपके पास होंगे ट्वेंटी हेक्सागोन्स और ट्वेल्व पेंटागॉन्स। अब आप ये चीज कहेंगे इसमें कि आपके जितने भी पेंटागॉन्स हैं वो एक दूसरे को टच नहीं करेंगे, यानी उनमें कुछ ना कुछ स्पेस मेंटेन्ड होगा। अब आप क्या कहेंगे कि आपके पास क्या है, वर्टिसेस भी होंगे और फेसेस भी होंगे। अगर आप वर्टिसेस और फेसेस की बात करें तो अगर आप एक एग्जांपल लें कि आपके पास ये रूम है और इसके ये क्या होंगे, कॉर्नर्स जो आपके हैं ये क्या है, फोर वर्टेक्स, और टोटल वर्टिसेस अगर आप काउंट करें तो क्या बोलेंगे इनको, फोर वर्टिसेस। अब इसको आप क्या बोलते हैं, ये जो पार्ट है आपका ये आप बोलते हो इसको फेस। तो इसी तरीके से अगर आप फुलरीन की बात करते हैं तो आपके पास सिक्सटी वर्टिसेस हैं और थर्टी टू फेसेस हैं। अब आप क्या बात कर रहे हैं ग्रेफाइट की तरह फुलरीन में भी कि आपका ईच कार्बन sp2 hybridized है, यानी जिस तरीके से मैंने बताया आपको पहले पीछे वाले एग्जाम्पल में ग्रेफाइट में कि वो कैसी हाइब्रिडाइजेशन करेगा, sp2 hybridization करेगा। अब आपको एक चीज इसमें हमेशा याद रखनी है कि यहाँ पे कार्बन जब भी सिंगल बॉन्ड बनाएगा तब उसकी बॉन्ड लेंथ कितनी होगी, 104.5 एंगस्ट्रॉम, और जब भी वो डबल बॉन्ड बनाएगा तब उसकी बॉन्ड लेंथ कितनी होगी, 1.38 एंगस्ट्रॉम। अब यहाँ पे एग्जाम में आपको क्या चीजें मेंशन करनी होती हैं, सबसे पहले आपको डायग्राम बनाना है, फिर उसके बाद ये कंसेप्ट देने हैं कि ये डायग्राम कैसे बना, यानी आपने इसमें हेक्सागोन्स कितने बनाए, पेंटागोन्स कितने बनाए और उन दोनों के वर्टिसेस कितने हो गए और फेसेस कितने हो गए। ये सारी चीजें बताने के बाद हाइब्रिडाइजेशन भी बताएंगे आप और बॉन्ड लेंथ भी बताएंगे, तो ये सारी चीजें भी बताएंगे। अब इसके बाद आपका आता है प्रिपरेशन ऑफ फुलरीन, कि आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है, यानी आपका एग्जाम में ये भी चीज़ें आती हैं कि आपको ये डिफाइन करना है कि आप इसको प्रिपेयर कैसे कर पाएंगे। तो अभी तक आपने क्या पढ़ा, स्ट्रक्चर, और स्ट्रक्चर के बेसिस पे उसको डिफाइन किया कि उसमें क्या हाइब्रिडाइजेशन है और क्या कितने उसमें कार्बन के कंटेंट है, यानी कितने कार्बन आपके हैं और वो किस बॉन्ड से जुड़े हुए हैं और कैसे आपका ये एग्जिस्ट करेगा नेचर में। तो आपको इसके बाद इसका प्रिपरेशन किस तरीके से स्टार्ट करना है, यानी सबसे पहले आप क्या बताएंगे कि आपका, आपका है ग्रेफाइट का रोड जिसको आपने किस में रखा, हीलियम गैस के एटमॉस्फेयर में। अब इसके बाद आपने वहां पे क्या करना है, प्रेशर मेंटेन करना है।
प्रेशर क्या होगा आपका, point zero five to point one atmospheric pressure. अब इसके थ्रू आपको क्या करना पड़ेगा, कंडीशन प्रोवाइड करानी पड़ेगी, that is electric current provide कराना पड़ेगा। इसके बाद आपको क्या मिलेगा, रोड्स क्या हो जाएंगी, इवेपोरेट हो जाएंगी, किसमें, फुलरीन सूट में। और ये किस तरीके का होगा, फ्लफी डस्ट या फिर लाइट सूट होगा। अब इसको आप क्या कह सकते हैं कि ये आपका fifteen, five to fifteen percent इसमें आपका क्या होगा, फुलरीन प्रेजेंट होगा। अब सब्लिमेशन की प्रोसेस के थ्रू आप क्या करेंगे, इसको फुलरीन के मिक्सचर में कन्वर्ट कर देंगे। यानी आपको स्टेप बाय स्टेप क्या करना है, पहले आपने ग्रेफाइट का रोड लिया, उसको आपने क्या किया, हीलियम गैस का एटमॉस्फेयर प्रोवाइड किया और करंट के साथ। अब आपको क्या मिला, five to fifteen percent fullerene provide हुआ। अब इसको आपने क्या करना है, सब्लिमेशन प्रोसेस के थ्रू फुलरीन के मिक्सचर में कन्वर्ट करना है। अब आप क्या करोगे, क्रोमेटोग्राफी टेक्निक के थ्रू क्या करेंगे, इसको सी सिक्सटी में कन्वर्ट कर लेंगे। तो यानी ये आपका क्या हुआ, फुलरीन का प्रिपरेशन का मेथड। अब इसके बाद आपका आता है प्रॉपर्टीज, कि आपसे कोई भी ये पूछे कि आपका फुलरीन का स्ट्रक्चर क्या है, उसका प्रिपरेशन क्या है और उसकी प्रॉपर्टीज क्या है, तो आप स्टेप बाय स्टेप इसको एग्जाम में इसी तरीके से लिखते हुए चले जाएंगे। अब ये कैसा है, ये सॉलिड कंटेंट है, यानी आपका फुलरीन कैसा होगा, सॉलिड इन नेचर। और अगर इसकी बहुत सारी लेयर्स इंक्रीज हो जाएं, यानी अगर आप इसकी डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स की अगर आप बात करो, यानी आपने बोला कि इसकी थिकनेस इंक्रीज हो रही है, तभी आपका कैसा होगा, ब्राउन या ब्लैक कलर का होगा। अदरवाइज ये कैसा विजिबल होगा आपको, मस्टर्ड कलर का दिखाई देगा। अब आप क्या कहते हैं कि ये सेमीकंडक्टर इन नेचर हैं, यानी ये कैसे हैं, सेमीकंडक्टर्स हैं, लेकिन अगर आप इनकी डोपिंग करें एल्कली मेटल्स के साथ, तभी आपके कैसे बिहेव करेंगे, कंडक्टर्स और सुपर कंडक्टर्स। अभी आप क्या कहेंगे कि ये कैसे हैं, एरोमेटिक इन नेचर है और इनका एरोमेटिक नेचर कैसा है, पुअर है। अगर आप बात करेंगे कि ये स्ट्रॉन्ग है या वीक है, तो ये आपका कैसा है, स्ट्रॉन्गेस्ट। अब आप क्या कहते हैं कि जब आप इसको कंपेयर करेंगे ग्रेफाइट से और फुलरीन से, तो ये उनकी तरह डिस्क्रीट नहीं है। अब आपका क्या आता है, नेक्स्ट टॉपिक आपका आता है नैनो मटेरियल्स। आपने सुना भी होगा कि आपके नैनो मटेरियल्स कैसे होते हैं, यानी जिन मटेरियल्स में आपका डायमेंशन कैसा होता है, यानी उसमें कम से कम आपका एक डायमेंशन कैसी होनी चाहिए, ten ten raised power minus nine metres. यानी आपने क्या बोला कि आपका वन नैनोमीटर क्या है, उसको कन्वर्ट कर रहे हो आप इन टर्म्स ऑफ मीटर, यानी ten raised power minus nine. अब आप बात करते हैं इसी डायमेंशन के बेसिस पे क्या आपके नैनो मटेरियल्स होते क्या हैं, यानी कौन कौन से नैनो मटेरियल्स आपके होते हैं। तो आपके होते हैं nano particles, nano rods, nano wires, nano porous materials और नैनो ट्यूब्स। अब आपके सिलेबस में क्या है कि इनको सिंथेसाइज किस तरीके से कर सकते हैं, यानी ये बनेंगे कैसे कि आपका बहुत बड़ा बल्क मटेरियल है और उससे आपको क्या बनाना है, नैनो मटेरियल बनाना है, तो आप इसको किस तरीके से सिंथेसाइज करेंगे। तो इसकी आपके पास दो अप्रोच है, पहली टॉप टू डाउन अप्रोच और सेकंड आपकी बॉटम अप्रोच। अब आपको ये समझ में आ रहा होगा कि जब भी आप टॉप डाउन अप्रोच की बात करेंगे तब वहां पे आप क्या लेंगे, इनिशियली बल्क मटेरियल लेंगे, यानी बल्क मटेरियल से आप क्या बना रहे हैं, नैनो मटेरियल। अब इसके बाद आप क्या बात कर रहे हैं, बॉटम अप्रोच की। तो यहाँ पे आपने क्या लिया, सबसे छोटा unit that is atom. Atom से आपने क्या बनाया, मॉलिक्यूल, और फिर मॉलिक्यूल के क्लस्टर्स। अब क्लस्टर्स आपके कैसे बनेंगे, किस फॉर्म में बनेंगे, नैनो पार्टिकल्स की फॉर्म में। अगर हम इसका ये डायग्राम देखें तो इससे आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि ये आपका बल्क मॉलिक्यूल है, इसके आपने फ्रेगमेंटेशंस किए, छोटे छोटे टुकड़ों में आपने इसको ब्रेक कर दिया। अब इसको आपने इतने छोटे टुकड़ों में ब्रेक किया कि ये किस शेप में आ गया, यानी ten raise to power minus nine metre, और you can say that is one nanometre, यानी इसकी डायमेंशन कैसी होगी, वन नैनोमीटर। अब आपने क्या किया, कहाँ से आपने किसकी बात करी, ये आपकी क्या है, टॉप डाउन, और ये आपकी क्या है, बॉटम अप। अब यहाँ पे इनिशियली आपने क्या लिया, एटम्स को लिया। अब इन एटम से आपने क्या बनाए, क्लस्टर्स, यानी एटम्स के कंबाइन होकर क्या बनेंगे, मॉलिक्यूल्स, और मॉलिक्यूल्स के क्लस्टर्स बनेंगे। अब उन क्लस्टर से आपने क्या किया, अपने नैनो स्केल मटेरियल बनाया, यानी नैनो स्केल का स्ट्रक्चर, यानी जो आपके नैनो पार्टिकल्स बने वो आपने कैसे बनाए, बॉटम अप में। पहले आपने एटम लिया, एटम के बाद आपने मॉलिक्यूल और उसके क्लस्टर्स, देन आपका क्या हुआ, नैनो स्केल मटेरियल प्रोवाइड हो जाएगा आपको। अब बात आती है कि आपके एप्लीकेशंस, कि नैनो मटेरियल्स आपके कहाँ यूज होते हैं। सबसे पहला इलेक्ट्रॉनिक्स में, मेडिसिन्स में और आपका इंजीनियरिंग। यानी इलेक्ट्रॉनिक्स की अगर आपने बात करी है तो यही पार्ट आपका है कि आपने कहाँ यूज किया, ट्रांजिस्टर्स, नैनो ट्रांजिस्टर्स, और आपके एनवायरनमेंट में भी यूज हो रहे हैं। आपने अपनी लाइफ में देखा होगा कहीं पे भी अगर सेंसर्स लगे होते हैं तो वो कैसे होते हैं, आपके नैनो पार्टिकल से ही बने होते हैं। अब आपके ये नैनो पार्टिकल्स कैटालिसिस का भी काम करते हैं। कैटालिसिस यानी जो आपके रिएक्शन को स्पीड से कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, यानी अगर आपकी कोई रिएक्शन नहीं हो रही है, स्पॉन्टेनियस नहीं है, तो आप वहाँ पे क्या करते हैं, कैटालिस्ट का यूज करते हैं। तो क्या होते हैं वो आपके नैनो पार्टिकल्स भी हो सकते हैं। अब ये आपका क्या है, magnetic material, magnetic storage, disc material में भी आपका किनका यूज होता है, आपके नैनो मटेरियल्स का।
अब आपका आता है एक इंपॉर्टेंट टॉपिक कि कार्बन नैनोट्यूब्स, यानी आपने पढ़ा नैनो वायर्स, नैनोट्यूब्स, ये सारे कंपोनेंट्स आपने पढ़े जो आपके नैनो मटेरियल्स में है, लेकिन आपका इंपॉर्टेंट क्या है, नैनोट्यूब्स, जिसमें आपका एग्जाम्पल क्या आता है, कार्बन नैनोट्यूब्स। अब आपको नाम से ही पता चल रहा होगा कि यहाँ पे आपका क्या है, कार्बन है, यानी मेन कॉन्स्टिट्यूएंट क्या होगा आपका, कार्बन होगा, और ये क्या है, नैनो मटेरियल्स हैं। यानी ये आपको चीज़ याद रखनी है कि अभी तक 1991 तक आपके पास क्या थे, सिर्फ दो एलोट्रोप्स थे। अब 1991 में एक जापानीज फिजिसिस्ट थे जिन्होंने ये आपका क्या किया, इसको इन्वेंट किया। इन्होंने क्या बताया कि ये भी आपके क्या हैं, कार्बन के ही एलोट्रोप्स हैं। अब आपको क्या याद रखना है कि क्या इनको आप क्या बोल सकते हो, इनको आप क्या बोल सकते हो, ये कार्बन बकी ट्यूब्स होती हैं। अब इसके टाइप्स कितने हैं, यहाँ पे आपको एक चीज़ और याद रखनी है कि आपको इसकी पहले डेफिनेशन देनी है, जिसमें आपको ये पार्ट डिफाइन करना है कि ये होती क्या है और किसने डिस्कवर की थी। इसके बाद आपको इसके टाइप्स डिफाइन करने हैं। टाइप्स में आपके क्या आते हैं, दो टाइप आते हैं, नंबर फर्स्ट सिंगल वोल्ट और सेकंड आपका आता है मल्टी वोल्ट कार्बन नैनोट्यूब्स। अब इनको आप कैसे डिफाइन करते हो, इनका नाम क्या है, यानी अगर आपको ये रिप्रेजेंट करना है तब आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, S W C N T, C N T that is carbon nanotube, S W that is single walled. अब आप इनको क्या कहते हैं कि इनकी डायमेंशन क्या होती है, यानी ये क्या है, वन डायमेंशनल स्ट्रक्चर है। और अगर इसके एग्जाम्पल की बात करें तो arm chair and zigzag single walled carbon tubes. तो ये आपकी क्या है, ये इसके एग्जाम्पल्स, और आप इनको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं और इनकी डायमेंशन क्या है। तो इसमें आपको तीन चीजें बतानी है। अब इसी तरीके से जब आप मल्टी वोल्ट को डिफाइन करेंगे तो यानी आपको नाम से ही समझ में आ रहा है कि वहां पे आपकी सिंगल वोल्ट की अगर लेयरिंग हो जाए, यानी different single walled carbon nanotubes अगर आपकी कंबाइंड होंगी तब आपका क्या होगा, मल्टी वोल्ट कार्बन नैनोट्यूब्स। इसको आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, M for multi, W for walled, C N T that is carbon nanotubes. अब आप क्या कहते हैं, यही चीज मैंने आपको बताया कि सेवरल नेस्टेड कार्बन नैनोट्यूब्स का कॉम्बिनेशन है ये। और आप इसको क्या बताते हैं कि इसमें टू डायमीटर्स होते हैं, यानी ये क्या है, होलो है, तो इनका बाहर का डायमीटर अलग होगा और इनर डायमीटर यानी आउटर और इनर डायमीटर आपका अलग होगा। अब इसके एग्जाम्पल आपके क्या हैं, chiral multiwalled carbon nanotubes. अब अगर आप इसका डायग्राम देखें तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ आएगा। यानी ये है आपकी सिंगल वॉल्ड कार्बन नैनोट्यूब्स, और आप कह रहे हैं कि ये कैसे बनी है, नेस्टेड कार्बन नैनोट्यूब से, तो यानी ये क्या है, मल्टीपल, यानी ये भी है, ये भी है, ये सारी क्या है, अपना नेस्ट बना रही हैं। तो यहाँ पे क्या है आपकी मल्टीपल कार्बन नैनोट्यूब्स। अब अगर आप इसकी प्रॉपर्टीज की बात करें तो कार्बन नैनोट्यूब्स क्या होती हैं, थर्मली कैपेबल होती हैं। तो आप क्या बोलोगे, इनको किस तरीके से लिखोगे कि carbon nanotubes have a high thermal capacity. तो इनकी कैपेसिटी क्या है, 20 टाइम्स स्ट्रॉन्गर देन स्टील। इसीलिए आप क्या करते हो, ब्रिजेस बनाने में इसका यूज करते हो और एयरक्राफ्ट में इसका यूज करते हो। अब आप क्या बोलोगे नेक्स्ट में कि यहाँ पे जितने भी आपके कार्बन एटम है, यानी एक कार्बन आपका तीन कार्बन से सराउंडेड है और कैसे कनेक्टेड है वो एक दूसरे से, कोवेलेंट बॉन्ड से, जो हमने पहले ग्रेफीन में भी और फुल ग्रेफाइट में और फुलरीन में दोनों में डिस्कस करी है। और कैसी शेप्स बना रही हैं, यानी जो इनका लेटेस्ट बन रहा है कार्बन को अटैच करके दूसरे कार्बन के साथ, तो यहाँ पे ये भी कैसी शेप बनाती हैं, हेक्सागन शेप बनाती हैं। अब आपको क्या याद रखना है इसकी प्रॉपर्टी में कि ये क्या है, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर है। यानी अगर आप किसी भी सॉलिड की बात करेंगे तो वो क्रिस्टलाइन और अमॉर्फस होते हैं, तो इनकी स्ट्रक्चर कैसी होगी, क्रिस्टलाइन होगी, और ये कैसे रेगुलर हेक्सागन पैटर्न में आपको विजिबल होंगे। अब आपने क्या बोला कि इनके पास क्या है, एक फ्री इलेक्ट्रॉन है, यानी ये आपके कार्बन के एलोट्रोप्स ही हैं। अब कार्बन के एलोट्रोप्स हैं तो ग्रेफाइट और फुलरीन की तरह ही इनका स्ट्रक्चर होगा और बाकी की प्रॉपर्टीज होंगी। तो जब इनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन है तो आप क्या कहते हो, good conductor of heat and electricity, जिसकी वजह से क्या करता है, गुड कंडक्टर हो गया हीट और इलेक्ट्रिसिटी का, यानी इसमें से क्या हो सकता है, करंट भी इजीली पास हो सकता है और हीट भी। अब आप क्या बोलेंगे नेक्स्ट में, नेक्स्ट प्रॉपर्टी आप इसकी मेंशन करेंगे कि ये केमिकली न्यूट्रल है, जिसकी वजह से आपका ये इजीली कोरोइड नहीं होता, यानी आपका क्या है, नैनोट्यूब्स कोरोजन रेजिस्टेंस है। अब आपका क्या आता है कि इनकी एप्लीकेशंस, यानी आपको ये बताना है कि कार्बन नैनोट्यूब्स आपकी यूज कहाँ होती हैं। तो आपको सबसे पहले ये याद रखना है कि आपके जितने भी स्पेस सूट्स और स्पोर्ट्स वियर और बुलेट प्रूफ जैकेट्स होती है, यहाँ पे इनका यूज होता है कि इनका कार्बन नैनोट्यूब्स का, यानी आपके सी एन टीज यूज होती हैं इन सब चीज़ों को डेवलप करने में। अब आप अगर बात करेंगे इलेक्ट्रिक मोटर्स की, तो अगर आपको कहीं पे भी nano scale electric motor use करनी है या बनानी है, तब आप वहां पे क्या यूज करेंगे, कार्बन नैनोट्यूब्स का यूज करेंगे। हमने ये चीज़ पहले भी पढ़ी इसकी प्रॉपर्टीज में कि कैटालिसिस की तरह यूज कर सकते हैं, तो यानी एप्लीकेशन पार्ट में भी क्या आ जाएगा कि आप इसको बता सकते हैं कि एज ए कैटलिस्ट यूज कर सकते हो। अब आपने एक चीज़ देखी होगी कि आप जब भी एयरक्राफ्ट में या फिर स्पेस में कुछ भी चीज़ें यूज़ करते हैं तब वो क्या होती हैं, बहुत ज़्यादा लाइट वेट होती हैं, तो उनकी वजह से आप यहाँ पे क्या करेंगे कि आप कार्बन नैनोट्यूब्स का यूज़ करेंगे, क्योंकि ये क्या करती हैं, reduces the weight and stress.
अब आपका क्या आता है, इनका यूज आप कर रहे हैं विंडमिल ब्लेड्स में, यानी विंडमिल ब्लेड में क्यों यूज कर रहे हैं, क्योंकि आपने क्या बोला कि इनका वेट बहुत ज्यादा कम है और ये क्या कर रहा है, आपकी एनर्जी प्रोडक्शन की, यानी जो आपकी इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है उसकी एफिशिएंसी को इंक्रीज कर रहा है, इसीलिए आपने विंडमिल ब्लेड्स में भी कार्बन नैनोट्यूब का यूज किया। अब आपके पास आता है carbon nanotubes as nano cylinders, यानी आपकी कुछ कुछ गैसेस बहुत ज़्यादा हजार्डस होती हैं, जैसे आप H2 ले लें, तो अगर आपको H2 को स्टोर करना है तो आपके पास इनर्ट सिलेंडर्स होने चाहिए। अभी आपने क्या बोला कि कार्बन नैनोट्यूब्स क्या हैं, इनर्ट हैं, तो अगर आप इनका सिलेंडर अगर यूज करें हजार्डस गैसेस को स्टोर करने के लिए, तो इस पर्पज के लिए भी आपका क्या यूज होता है, carbon nanotubes. I hope आपको ये थ्योरेटिकल पार्ट समझ आया होगा, और अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन करके ज़रूर बताएं।